इश्वर ने मनुष्य को अन्यप्राणियों से शृष्ट बनाया है। कई गुणों से उसे समारा है। इसका उसे अभिवान भी होता है। परंतु स्वयम को गुणों की खान समझने वाला व्यक्ति कई बार ऐसे कारे करता है जिने वह गलत बताता है। कथनी और करनी में अंतर के ऐसे कई उदाहरन रोज देखने में आते हैं। बस्ती के बीच सरकार ने पार्क बनाने की जगह छोड़ रखी थी। बरसात के मौसम में मुहले के एक सज्जन ने उसमें फूलों के पौधे लगाने की सूझी। बात अच्छी थी। वे कहीं से पतार से उन्हें रोपा, देख भाल की, पौधे बड़े हो गए। कुछ दिनों बाद फूल खिलने लगे, पार्क अच्छा लगने लगा। मुहले के लोग सुभशाम पार्क में टहलने लगे। फूल सबको अच्छे लगते हैं। पार्क में लोगों के आने जाने से उन् आएंगे। उन्होंने एक तक्ती के उपर यह लिखकर टांग दिया कि फूल तोड़ा मना है। आते जाते सब उसको पढ़ते, कोई भी फूलों को नहीं तोड़ता। पर मजे की बात तब सामने आई जब लोगोंने तक्ती लगाने वाले सज्जन को बड़े सबेरे जल्द जल्दी फूल तोड़ते देखा। पूजा के लिए तोड़ रहा हूँ। बसों में लिखा होता है धुम्रपान करना निशेद है। एक बार यात्रा करते हुए देखा कि एक यात्री ने बीडी जलाई और पीने लगा। उसे देखकर कंड़क्टर ने कहा भाई साहब बस म बीडी सिगरेट पिना मना है। उसने जल्ती बीडी खिडकी से बाहर फिकवा दी। थोड़ी देर बाद कंड़क्टर ड्राइवर की कैबिन में जाकर बैठा। सिगरेट जलाई और दोनों पीने लगे। एक दूसरे यात्री ने यह देखा तो लिखे हुए वाक्य की के लिए है, नकी हमारे लिए। एक व्यक्ति दुकान पर गया। स्कूटर दुकान के सामने खड़ा करी रहा था कि दुकानदार बोला। आप अपना स्कूटर वहां सामने वाहन रखने के स्थान पर खड़ा करके आए। मुझे ज्यादा समय तक थोड़ी ही रुकना है। म जनने स्कूटर वहां खड़ा करने के स्थान पर ले जाकर खड़ा किया और वापस आकर सामान खरीदने लगे। इतने में स्कूटर लेकर दुकान पर एक लड़का आया। स्कूटर दुकान के सामने खड़ा करके वह दुकान के अंदर चला गया। आपने इसे मना नहीं कि यह तो मेरा बेटा है। बार बार आ रहा था। उन्हों इकने बच्चे को समझा कर बाहर भेजा। जब बच्चा बाहर गया तो मकान मालिक ने उससे कहा। तुम्हारे पिता जी से कहो कि मैं मकान का किराय लेने आया हूँ। पिता जी ने कहा है कि वे घर पर नहीं है। बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक हसने लगा, घर में बैठे मित्र के चहरे पर भी मुस्काना गई, जिसे देख कर वे सज्जन पानी पानी हो गए एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था, कि हमें कभी किसी काम को गलत धंग से नहीं करना चाहिए, सदा अपनी बारी की प्रतिक्षा करनी चाहिए बिल जमा कराने वालों की लंबी कतार देखकर, वे कोई उपाय सोचने लगे, उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा, आगे ही एक परिचित व्यक्ति खड़ा दिखाई दिया, वे तुरंत उसके पास गए और बोले बेटो, ये भिल तुम घर पर ही भूलाए, लो इसको भी जमा करा दो वह व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही, बिल वर राशी उसके हाथ में थमा दी और एक तरफ जाकर खड़े हो गए पुता बार-बार कहने लगा दाडा जी लाइन में लगिये न उसकी बात सुनकर लोग हसने लगे कई लोग ऐसे होते हैं, जो आदर्श की बाते तो करते हैं, पर उन्हें अपनाते नहीं इस प्रकार का आच्रण अच्छा नहीं होता ऐसा आच्रण करने वालों को कभी सम्मान नहीं मिलता वे हासी के पात्र बनते हैं इसलिए हमें कथनी और करनी में सदेव समानता रखनी चाहिए हो कथनी करनी एक समान जग में मिलता तब सम्मान